नमस्कार, NewsClick के खोज ख़बर कार्यक्रम में आज हम आपसे और सरकार से ये पूछेंगे, कोरोना हुआ तो क्या हुआ? कोरोना हुआ तो कुछ बदला क्या? भूखा भारत जिस समय अनाज के लिए दो दो किलोमीटर लंबी लाइनों में लगा हुआ है खाना पाने के लिए, जिस समय भूख एक विकराल रूप ले रही है, उस समय हमारी सरकार चावल से सैनिटाइजर बनाने के लिए फैसला कर रही है, लोगों को चावल देने के बजाय। जिस समय देश कोरोना संकट में है और सारा तंत्र लगना चाहिए उससे बचाने के लिए, उस समय हमारा तंत्र एक्टिविस्टों, छात्र नेताओं को UAPA जैसे काले कानून की गिरफ्त में पकड़ने के लिए पूरी जोर शोर आजमाइश कर रहा है। जिस समय कोरोना का संकट है, उस समय हमारे प्यारे भारतवासी सीवर और सेप्टिक टैंक में अपनी जान दे रहे हैं, उनको मारा जा रहा है। हमारा सवाल बहुत सीधा सीधा, कोरोना हुआ तो क्या हुआ? क्या हमारा नजरिया जाति और नफरत बदली? जैसे कि आशंका थी, जिसका जिक्र हमने एक दो कार्यक्रमों में पहले किया, ठीक बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। जिस समय देश कोरोना संकट से है, Lockdown चल रहा है, उस समय दिल्ली की पुलिस दिल्ली में चार एक्टिविस्ट को, चार प्रमुख नेताओं को, छात्र नेताओं को किसमें बुक करती है? UAPA में, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के तहत, जो एक काला कानून है, इसके तहत उनको बुक किया जाता है। ठीक इसी समय इसमें उमर ख़ालिद के ऊपर आरोप लगाया जाता है, उमर ख़ालिद के ऊपर UAPA लगाया जाता है। उमर ख़ालिद जो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के छात्र रहे हैं, छात्र नेता रहे हैं, तमाम मुद्दों पर उनका बहुत बेबाक स्टैंड है और जिनके खिलाफ यह सरकार लंबे समय से सक्रिय है, उनको उन्हें UAPA के अंदर बुक किया जाता है। इसके साथ श्रीमती सफूरा ज़रगर पर भी UAPA लगाया जाता है, जिनके बारे में हम अपने पहले कार्यक्रम में भी चर्चा कर चुके हैं। वे Jamia Coordination Committee की मीडिया कोऑर्डिनेटर थीं और इस समय वह पुलिस की हिरासत में हैं पहले से ही। वे तीन महीने की गर्भवती हैं। इनके अलावा मीरान हैदर को, जो राष्ट्रीय जनता दल के छात्र संगठन से जुड़े हुए हैं, वे भी पुलिस हिरासत में हैं, उनके ऊपर भी UAPA लगता है। इसके अलावा दानिश के ऊपर भी UAPA लगाया जाता है। हमारा सीधा सा सवाल यहाँ पर है कि जिस समय पूरी दिल्ली, देश की राजधानी, कोरोना से लड़ने के लिए हॉट स्पॉट्स ढूंढ रही है, Lockdown हो रहा है, तमाम इलाके सील किए जा रहे हैं, उस समय Delhi Police पूरी मुस्तैदी से एक्टिविस्ट को निशाने पर क्यों ले रही है? ऐसी अर्जेंसी क्या है? और अगर आप इस मामले की थोड़ी सी भी पड़ताल करेंगे तो आप पाएंगे कि इन चारों को, और ये तो चार शुरुआती नाम है, इससे पहले भी हमने जो कार्यक्रम किया था बताया था कि पूरी लिस्ट बहुत बड़ी है, इन तमाम लोगों को इस आरोप में गिरफ्तार किया जा रहा है या इनके ऊपर मामले बनाए जा रहे हैं कि इन्होंने जो देश की राजधानी दिल्ली को जलाया गया था, जो सांप्रदायिक हिंसा हुई थी यहां, उसे भड़काने का काम किया था। आपको हम यहां बताना चाहेंगे कि ये तमाम लोग देश में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो पूरा का पूरा आंदोलन चल रहा था उसके आगे आगे अगुवा थे। उसे ऑर्गेनाइज करने में, वहां भाषण देने में, वहां लोगों को ले जाने में एक्टिव थे। आखिर ये जो तमाम आंदोलन चल रहा था, जिसका एक केंद्र शाहीन बाग और दूसरा केंद्र Jamia Milia Islamia था, और तमाम जगह ये आंदोलन चल रहा था, इसके जो एक्टिविस्ट हैं उनको इस समय निशाने पर लेने की वजह क्या है? इसीलिए हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो विडंबनाएं दिखाई दे रही हैं इस समय, इसके पीछे वजह क्या है? और ठीक यही सवाल, ठीक यही सवाल इन गिरफ्तारियों या इस जो विच हंटिंग चल रही है एक्टिविस्ट की, ये सवाल देश के प्रबुद्ध नागरिकों ने, बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स, फिल्म निर्माताओं, तमाम लोगों ने एक खुले पत्र में उठाई है और सरकार से यह अपील की है कि इस संकट के समय छात्रों को, छात्र नेताओं को टारगेट करना बंद करें। कोरोना हुआ तो क्या हुआ? क्या इस देश ने सीवर और गटर में अपने भारतीय नागरिकों को मारना बंद कर दिया? नहीं। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई को कहा जाता है और वहां इस Lockdown के दौरान तीन भारतीय नागरिकों को सेप्टिक टैंक में उतारकर मार डाला गया और कहीं से कोई हंगामा, कोई चर्चा इस पर होती हमें दिखाई नहीं दी। ये उस समय हो रहा है जिस समय सफाई कर्मचारियों के ऊपर कुछ जगहों पर फूल बरसाने, उनको सम्मानित करने की तमाम तरह की घटनाएं हमारे सामने आ रही हैं। और हमने अपने कार्यक्रम में पहले भी बताया था कि जो मुद्दा होना चाहिए कि उनकी जान कैसे बचाई जा सके, इसके ऊपर कोई तवज्जो, कोई ध्यान कोई सरकार नहीं दे रही है। मुंबई की घटना बड़ी दिल दहलाने वाली है। यहाँ तीनों नौजवान जो बहुत कम उम्र के हैं, वे Lockdown से परेशान थे। हमने उनके परिजनों से संपर्क किया, वहां पर जो बातचीत हुई उससे ये साफ सामने आता है कि Lockdown की वजह से कमाई के तमाम और साधन खत्म हो गए थे और वहां उन्हें बुलाया गया एक बड़े से बंगले में सेप्टिक टैंक साफ करने के लिए, लेकिन उन्हें बताया नहीं गया। उनसे कहा गया कि किस कुछ सफाई उन्हें करनी है और जब वे वहां पहुंचते हैं सेप्टिक टैंक में उन्हें उतारा जाता है और उनकी मौत हो जाती है। जहरीली गैस इतनी तेज थी कि वहां पर एक एक करके मिनटों के भीतर तीनों की मौत हो जाती है और जो चौथा व्यक्ति बचता है वो बाहर होता है।
इस बारे में सफाई कर्मचारी आंदोलन के जो कार्यकर्ता हैं वहां, उनसे हमने बातचीत की। उनका नाम है रामेश्वर और उन्होंने बताया जो Lockdown के बाद उस जगहों पे वहां पर पहुंचे थे और उन्होंने बातचीत की थी। उन्होंने बताया कि ये तमाम लोग जो तीनों के तीनों हैं, ये बेहद गरीब और बेहद परेशान थे। इनके पास, इनके घरों में अनाज तक नहीं मौजूद था और उनके परिजनों की जो फोटो आपको इस समय स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी, आपको खुद ही उनकी स्थिति का अंदाजा इससे हो जाएगा। कुछ हमें कहने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। इन तीनों के जो नाम हैं वे एक तेजस हैं जो 28 साल के हैं, जैनेन्द्र प्रकाश हैं जो करीब 24 साल के हैं, नयन हैं वो भी 24 साल के हैं, यानी 24, 28, 29 ये जो नौजवान थे ये काम की तलाश में थे। और जो हमारी जातिगत व्यवस्था है वो किस तरह से इंसानों को गटर में डालती है, इसकी लंबी कहानी है, लंबी दर्द भरी दास्तान है। देश की राजधानी दिल्ली में भी इसी Lockdown के दौरान एक व्यक्ति की जान गई थी, उसे मार डाला गया था। इस बारे में हमने बातचीत की सफाई कर्मचारी आंदोलन के नेता बेजवाड़ा विल्सन से।
मुंबई और दिल्ली पे अभी सीओ पे मौत होगा Lockdown के बाद। ये विषय पे कोई भी कोई बात ही नहीं कर रहा है, कहीं खबर भी नहीं आ रहा है। अभी देश पे हर दिन छोटा बच्चा का भी पूछो कोरोना से कितने लोग मौत हो चुका, गिन के गिन के मिनट मिनट पर क्षण क्षण पर डेटा दे रहा है। 2000 लोग ये देश पे, ये देश का नागरिक गट्टर का अंदर मौत हो चुका, प्रधानमंत्री से लेके मुख्यमंत्री तक सबका बोले तो आज तक ये विषय पे कोई भी ये कार्रवाई क्यों नहीं लेते हैं? सर सारे अभी कोरोना आ रहा है, सबका घर का अंदर घुसा के इतने होगा, बट सफाई कर्मचारी मौत हो तो क्यों ये कार्रवाई भी नहीं लेते हैं? मतलब क्या है, ये सारे लोग हैं अछूत हैं, वो मर जाए तो हमारा का कोई चिंता नहीं, ये संदेश दे रहा है प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। ये विषय पे बिल्कुल प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री और दिल्ली का मुख्यमंत्री बिल्कुल एक संदेश देना ही पड़ते हैं कि ये तो हर इंसान का जीने के हक है, हर इंसान का जान है, सम्मान है, कोई उच्च नहीं कोई नीच नहीं है। ये विषय बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी नया से पता चला तमिलनाडु पे और अन्य राज्यों पे सैनिटेशन वर्कर का भी कोरोना डिसीज अटैक हो गया, अफेक्ट हो गया, सो उनका सेफ्टी गियर तक नहीं होते हैं। सो ये सारे सिलसिला कंटिन्यू ये मौत होने के समय चुपचाप बैठना ये लोकतंत्र पे बिल्कुल अच्छा नहीं है।
जिन डॉक्टरों, नर्सों या सफाई कर्मचारियों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हम लोगों से, देश से अपील कर रहे थे, थाली बजवा रहे थे, दिए जला रहे थे, देखिए हम उनके साथ कैसा सलूक करते हैं? उन्हें बुनियादी सुविधाएं तो हम नहीं ही मुहैया करा रहे हैं, लेकिन जब वे खुद हमारा और आपका इलाज करते करते कोरोना से पीड़ित हो जाते हैं, मर जाते हैं, उसके बाद हम उनका अंतिम संस्कार तक इज्जत के साथ नहीं करते। जो घटनाएं सामने आ रही हैं वे बताती हैं कि इस कोरोना संकट ने इंसानियत को कितना ज्यादा तार तार किया है। यहां हम हिंदू मुसलमान की भी बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सब्जियां तो हिंदू मुसलमान हो चुकी हैं, लेकिन आप देखिए जो डॉक्टर इलाज करते हुए मारे जा रहे हैं, और इसका जो सबसे दिल दहलाने वाला अभी उदाहरण हमारे सामने आया है, जो घटना हमारे सामने आई है, वो चेन्नई से आई है, जहां डॉक्टर सीमेन जो अंतिम दिनों तक बीमार पड़ने के बावजूद अपने मरीजों का इलाज कर रहे थे, जब उनकी मौत होती है उसके बाद उन्हें गाड़ने के लिए जब लोग ले जाते हैं, उनको अंतिम संस्कार करने के लिए लोग ले जाते हैं, उन्हें कब्रिस्तान में जगह नहीं मिलती है। वहां पर लोग, आसपास के लोग हमला बोल देते हैं एम्बुलेंस पर, उनके परिजनों पर, उनके डॉक्टरों पर जो उनके साथ गए हुए हैं। क्यों? क्योंकि यह अफवाह फैली हुई है कि अगर किसी कोरोना पीड़ित को दफनाया जाएगा तो वहां से कोरोना आसपास फैल सकता है, जो पूरी तरह से सौ फीसदी अवैज्ञानिक है। लेकिन हमारी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटियां लगातार ये अंधविश्वास फैला रही हैं और इसका शिकार देश के तमाम बड़ा पैमाने पे लोग हो रहे हैं। जो डॉक्टर के मित्र हैं, जो परिवार वाले हैं, जो बहुत मुश्किल हालात में उनको दफनाते हैं किसी भी तरह से पुलिस की मदद लेकर, लेकिन वे रोते हुए बताते हैं कि ये अगर हाल होगा डॉक्टरों का तो किस तरह से वो मदद कर पाएंगे। ठीक इसी तरह से हमने देखा मेघालय में, वहां पर भी एक डॉक्टर 36 घंटे तक उनकी लाश पड़ी रही और उनका अंतिम संस्कार नहीं हो पाया। ठीक यही हाल आंध्र प्रदेश से सुनने को मिला है। पूरे देश में अलग-अलग जगहों से हमें देखने को मिल रहा है कि जो कोरोना पीड़ित लोग हैं, ये तो हम बात सिर्फ डॉक्टरों की कर रहे हैं, लेकिन जो कोरोना पीड़ित व्यक्ति मारे जा रहे हैं, जिनकी मौत हो रही है, उनके साथ भी यही सलूक है। इस पर डॉक्टरों में गहरा रोष है और वे सरकार से अपील करते हैं कि तुरंत हस्तक्षेप करके कम से कम उन्हें एक सम्मान भरी मौत तो मुहैया सरकार कराए। दोस्तों, कोरोना की आड़ में जो सरकार एक दमन चक्र चला रही है, इसका विरोध होना चाहिए। कोरोना की आड़ में नफरत फैलाने वाले जिस तरह की नफरत फैला रहे हैं, इसका विरोध होना चाहिए। और कोरोना की आड़ में जिस तरह से अंधविश्वास का बाजार गर्म हो रहा है, इसका विरोध होना चाहिए। और साथ ही साथ जो अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस पूरी तरह से चलाई जा रही है, सोचा समझाया जा रहा है लोगों को, इसका कड़ा विरोध होना चाहिए। इसी अपील के साथ आपसे लेते हैं विदा, इस उम्मीद के साथ कि सच को जिंदा रखने की जो हमारी कोशिश है ये आपके सहयोग से इसी तरह से जिंदा रहेगी। देखिए, लाइक करिए Khoj Khabar, सब्सक्राइब कीजिए NewsClick. शुक्रिया।